बॉलिवुड अधाकार श्री देवी अब इस दुनिया में नहीं है। उनकी आकरी फिल्म मॉम थी जो पिछले साल 2017 में आई थी। इसे रविवार उद्यवार ने डाइरेक किया था और प्रोडियूसर थे श्री देवी के पती बॉनी कपूर। फिल्म में श्री देवी के और तेले भाई हैं। बहन का नाम श्रीलता। भाईयों के नाम आनंद दौर सतीश हैं दो। साल 1996 में उन्होंने बॉनी कपूर से शाद की। दोनों की दो बेटियां हैं जाववी और खुशी कपूर तीन। श्री देवी ने बॉलिवुड में कदम रखने से पहले तमिल, तेलगू, मल्यालम और कंणर फिल्मों में काम किया था। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत में 4 साल की उम्र में बत और चाइल्ड आर्टिस्ट की थी चार। श्री देवी की पहली हिंदी फिल्म सोलवा सावन थी जो साल 1989 में आई थी। आलंकी उन्हें बॉलिवुड पहचान फिल्म 1983 में आई फिल्म हिमत वाला से मिली। यह उस साल की ब्लॉकस बस्टर फिल्म थी पांच, 1989 में आई फिल्म चाल बाज में श्री देवी दोहरी भुमिका में नजर आई थी जो के असी के दशक की आईकॉनिक मूवीज में से एक है। श्री देवी को फिल्म फ पुनी कपूर से शादी के बाद श्री देवी ने फिल्मी दुनिया से अपनी दूरी बना ली थी। लेकिन इस दोहरान व कई टीवी शोज में नजर आई आई आठ। श्री देवी ने साल 2012 में गौरी शिंदे की फिल्म इंगलिश विंगलिश से रुपहले पर वापसी पुनी देवी ने बेहतरीन अभिने से आलोचकों और दर्शकों का दिल फिर से जीत लिया था नो। श्री देवी को हिंदी फिल्मों की पहली फीमेल सुपरस्टार भी कहा जाता था। भारत सरकार ने साल 2013 में उन्हें पदमश्री से नवाजा था।